दोस्तों स्वागत है आपका हमारे एक और फिल्मी टॉक के दोस्तों एपिसोड में, और ये है एपिसोड नंबर थ्री और इसे आप लोग खान स्पेशल एपिसोड भी कह सकते हो। देखो भाई, कहने की बात यह है कि बहुत सारे गाइस आज के बहुत सारे अपडेट्स हैं जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे सलमान खान से रिलेटेड, शाहरुख खान के किंग से रिलेटेड, बाकी दोस्तों यहाँ पे आमिर मामू के भी अपडेट्स हैं। कुछ अपडेट्स तो ऐसे कि भाई यहाँ पे आमिर खान के फैंस भी बहुत ज़्यादा खुश हैं, तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। हालांकि आमिर खान के दो अपडेट हैं, एक बैड और एक गुड। आप लोग कौन सा सुनना चाहोगे? दोनों सुनाएंगे, लेकिन यहाँ पे फिलहाल पुष्पा टू के भी दोस्तों अपडेट हैं। इवन यहाँ पे राजा साहब, प्रभास, प्रभास डार्लिंग और शाहरुख खान के अपडेट्स एक साथ दोस्तों एक ही वीडियो में आपको सुनने को मिल रहे हैं। बाकी गाइस इसके अलावा लॉट्स ऑफ अपडेट हैं हमारे इस एपिसोड में, तो कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. तो गाइस यहाँ पे खान्स के अपडेट है, तो हम लोग एक खान का स्टार्ट में, एक का बीच में, एक, एक का लास्ट में आपको अपडेट देंगे। लेकिन शुरुआत करते हैं भाईजान से। जी गाइस, भाईजान आपको पता है कि सिकंदर की शूटिंग में व्यस्त हैं, लेकिन सलमान खान को दोस्तों देखा गया मुंबई में at Divyaj foundation promotion eco friendly celebration of Ganesh Chaturthi. जी गाइस, यहाँ पे एक एक एग्जीबिशन रखा गया था और यहाँ पे कई लोग आए थे। इवन मुंबई पुलिस फोर्स के भी काफ़ी बड़े बड़े गाइस जवान जो ऑफिसर्स हैं वो आए थे, और यहाँ पे उन्होंने कह सकते हैं कि ये प्रोग्राम रखा और यहाँ पे सलमान खान दोस्तों देखने को मिले। और कहीं ना कहीं दोस्तों उन्होंने रिक्वेस्ट किया है लोगों से कि वो इको फ्रेंडली गणेश चतुर्थी बनाएं जो कि अभी आने वाला है। और कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे उन्होंने जो होते हैं ना कि बहुत ज़्यादा केमिकल वाले जो मूर्ति होती है गणेश जी की, उसको ना लेने का लेने की बात की है। और कहीं ना कहीं यहाँ पे और भी बहुत कुछ दोस्तों उस शो में हुआ है, उस प्रोग्राम में हुआ है। लेकिन सलमान खान का जलवा, जहाँ सलमान खान का जलवा, उनका जो गाइस स्टारडम है वो उस प्रोग्राम में भी देखने को मिला। और कहीं ना कहीं सलमान खान के आते ही पूरा गाइस जो आ, माहौल है वो गर्मा गया और कहीं ना कहीं लोग सीटी ताली और न जाने गाइस क्या क्या करने लगे। और यही वजह है कि सलमान खान मुंबई में इस तरीके के गाइस फंक्शन में, सरकारी फंक्शन हो या फिर जो जागरूक किया जाता है वहाँ पे पहुँचते हैं गाइस सलमान खान। और कहीं ना कहीं उन्होंने मेरा ही जलवा वो जो सॉन्ग है उनका आइकॉनिक वांटेड का, उसमें भी दोस्तों डांस किया। तो कहीं ना कहीं सलमान खान के फैंस आ, उनको इस तरीके से गाइस देख के, इस रूप में देख के खुश हो गए हैं। लेकिन आ, सवाल ये खड़ा होता है कि 45 डेज़ का सिकंदर का जो एक्शन सीन या फिर जो भी गाइस यहाँ पे शूट स्टार्ट किया गया है वो छोड़ के सलमान खान यहाँ पे गए हैं। तो गाइस सलमान खान कितने बड़े जिम्मेदार नागरिक हैं आप लोग देख सकते हो और कितने सेकुलर हैं। तो यहाँ पे सलमान खान ने अपने उस बिजी शेड्यूल से ये समय निकाला, तो अपने आप में सलाम है भाईजान को।
बाकी गाइज यहाँ पे अगला अपडेट है पुष्पा झुकेगा नहीं साला से रिलेटेड। जैसे कि गाइज आप लोगों को पता ही होगा कि पुष्पा मूवी के बारे में कई नेगेटिव अपडेट्स आए। मूवी के बारे में मतलब मूवी के अंदर क्या होगा उसके बारे में नहीं, बल्कि मूवी रिलीज़ होगी या नहीं, मेकर्स के बीच में लड़ाई चल रहा है, मतलब डायरेक्टर और एक्टर्स के बीच में मतभेद है। तो गाइज़ यहाँ पे अभी कुछ इस तरीके का गाइज़ अल्लू अर्जुन का एक पोस्टर दोस्तों आया है ऐसे करके, और कहीं ना कहीं अल्लू अर्जुन का दो ने गाइज अपने स्टोरी में भी तो दोस्तों इसको लगाया है। और आज हंड्रेड डेज रहते हैं पुष्पा को रिलीज़ होने में। जी गाइज हंड्रेड दिनों के बाद पुष्पा बॉक्स ऑफिस में दोस्तों दस्तक देगी। और अभी यहाँ पे अगर हम लोग ईमानदारी से दोस्तों देखें तो मेरी नज़रों में अगर मैं आपको बताऊं कि एक हज़ार करोड़ी मूवी जो गाइज हज़ार करोड़ी मूवी दे सकता है इस वक्त, बहुत सी मूवी आती है, लेकिन साफ तौर पे क्लियर वो पुष्पा टू ही है। तो गाइज उनका ये डालना, ये पोस्टर इस बात की गवाही दे रहा है कि अब मेकर्स सीरियस हैं और ये मूवी तय है कि वो इसी साल 6 दिसंबर को दोस्तों रिलीज़ होगी, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। और अगर यहाँ पे कुछ चेंजिंग हुआ तो मुझे लगता है कि गाइज मूवी का हाइप मर जाएगा अगर आप लोग 2025 के समर में लाने की सोच रहे हो तो। गाइज यहाँ पे ये लोग समय समय पे टाइम हमें बता रहे हैं कि हम आएंगे उसी वक्त आएंगे, तो ये एक अच्छी बात है मूवी के लिए। तो यहाँ पे इस मूवी का ये पोस्टर काफ़ी ज़बरदस्त मुझे लगा और कहीं ना कहीं आप लोग कह सकते हो कि भाई यहाँ मूवी हज़ार करोड़ का दावेदार है, तो गाइज इनको ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी नहीं खोनी चाहिए। बाकी गाइज यहाँ पे अगला अपडेट है प्रभास, डार्लिंग प्रभास। जी गाइस प्रभास की जो मूवी है कल्कि, उसने इस साल बहुत ज़बरदस्त दोस्तों धमाके किए हैं। अब नेक्स्ट साल भी उनकी एक मूवी आ रही है दी राजा साहब, जो कि इस बार अलग गाइज जेनर की होगी, जो कि नॉर्थ में तो बहुत चल रहा है, सुपर नेचुरल हॉरर कॉमेडी शायद ऐसा ही कुछ मेरे ख्याल से जनर हो सकता है राजा साहब। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इसकी जो शूटिंग है वो प्रभास कर रहे थे और उन्होंने उस शेड्यूल की जो अपनी शूटिंग है उसको ख़त्म कर दिया है। आज एक और गाइस शूट हुआ है जिसमें प्रभास नहीं है फ़िलहाल, लेकिन अभी यहाँ पे वो भी कह सकते हैं कि दोस्तों नेक्स्ट शेड्यूल ज्वाइन करेंगे मे बी शायद सितंबर से, और हमें सितंबर में गाइज राजा साहब का एक पोस्टर आता हुआ दिखाई दे सकता है। और अक्टूबर में इसका हो सकता है कि हमें कोई ग्लिम्स या फिर जो सॉन्ग है वो आता हुआ दिखाई दे। आपको पता है कि प्रभास का बर्थडे है तेईस अक्टूबर को, तो गाइस खाली तो जाएगा नहीं, कुछ ना कुछ बड़ा ज़रूर आएगा। तो गाइस यहाँ पे राजा साहब कह सकते हैं कि अभी से काफ़ी गर्म है। Movie Jolly LLB part two के साथ क्लैश हो रही है दस अप्रैल को। देखते हैं कि गाइज यहाँ अरशद वारसी के वो comments Jolly LLB part two को कितना गाइज नुकसान देती है या फ़ायदा, लेकिन फिलहाल राजा साहब की शूटिंग चालू है। अभी गाइज यहाँ पे अगला अपडेट है मामू, सुबह हो गई मामू, यानी कि आमिर खान से रिलेटेड। तो देखो भाई आमिर खान की एक मूवी आने वाली थी इस साल लास्ट में सितारे ज़मीन पे, जिसके लिए कह सकते हैं कि दोस्तों हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। हालांकि आमिर खान ने भी कई इंटरव्यू में ये बात कहा है कि मैं डिप्रेशन में था और मैंने कोई भी मूवी करने से इनकार कर दिया था, लेकिन फिर मुझे आर एस प्रसन्ना की मूवी मिली सितारे ज़मीन पे और बहुत अच्छी उसकी स्टोरी थी। उसमें जो इमोशनली जो गाइस टच था, जो उसमें कॉमेडी थी, वो बहुत रियल थी। तो गाइस यहाँ पे आमिर खान ने उस मूवी को किया और मूवी अभी हमने बीच में ही देखा है कि एक रैपअप करके उसका एक हमें केक में रैपअप करके दोस्तों दिखाई दिया, यानी कि मूवी की शूटिंग रैपअप हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे मे बी शायद रीशूट किया जाए, कुछ चीज़ें को के ऊपर दोबारा काम किया जाए, जिसकी वजह से शायद ये मूवी गाइज ना रिलीज़ हो इस साल की क्रिसमस में। इसको सुनने के बाद दोस्तों मुझे काफ़ी बड़ा झटका लगा है। हालांकि ये कोई officially Aamir Khan production house की तरफ से दोस्तों खबरें नहीं आई हैं, ये कुछ इधर उधर की खबरें हैं। अब मैं चाहता हूं कि ये शायद खबरें गलत साबित हो, लेकिन फिलहाल खबरों का कहना यह है कि मूवी शायद इस साल के क्रिसमस में रिलीज़ नहीं होगी। इसका मतलब ये हुआ कि वेलकम टू द जंगल भी गाइज रिलीज़ नहीं हो रही और ये भी नहीं हो रही। इसका मतलब यहाँ बॉलीवुड की अकेले जो बेबी जॉन मूवी है वो ही क्रिसमस में धमाका करेगी। साथ यहाँ पे उनको मुफासा का सामना करना पड़ेगा, जो कि एक एक गाइज हॉलीवुड की मूवी और हॉलीवुड की मूवी अभी उतनी चल नहीं रही। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि यहाँ पे बेबी जॉन का कमबैक करना, यानी कि वरुण धवन का कमबैक संभव है। हालांकि आप लोग ये हंड्रेड परसेंट न्यूज़ मत समझो कि आमिर खान की ये मूवी पोस्टपोन हो गई है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन गाइज यहाँ पे अब यहाँ अगली अपडेट आमिर खान से ही रिलेटेड हम आपको दे देते हैं, और वो है आमिर खान का लोकेश कनगराज की मूवी में कैमियो। देखो भाई, ये बात हमने आपको एक बात कही थी, अभी बीच में ही एक अपडेट आया था कि लोकेश कनगराज आमिर खान के साथ एक गजब तरीके की मूवी बनाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों सुबह से ही कुली जो मूवी है रजनीकांत साहब की, लोकेश कनगराज उस मूवी में एक कैमियो चाहते हैं आमिर खान का, फिर उसके बाद देंगे उनको एक मूवी प्रॉपर वे में। अब इस न्यूज़ की क्या सच्चाई है भाई, FILMY Mouj इसके ऊपर दोस्तों कोई भी दावा नहीं करता, लेकिन यहाँ खबरों का कहना है कि कैमियो कुली में हो सकता है। लेकिन आज ही यहाँ लोकेश कनगराज ने अपने कुली मूवी में एक एक्टर के दोस्तों होने की ऑफिशियली दोस्तों पुष्टि की है। और अगर हम लोग उनका आपको नाम बताएं तो वो है नन अदर देन, आप लोग जो साउथ में हैं उनको उनको जानते होंगे, इस तरीके का कुछ गाइज नाम है Dayal. Kick to have Soubin Shahir are joining the cast of Coolie as Dayal, welcome to the board. यानी गाइज यहाँ पे कास्ट इंक्लूड होते जा रहे हैं, आमिर खान का ऑफिशियली कोई नाम नहीं है। क्या ये एक सरप्राइज पैकेज होगा? क्योंकि कैमियोज तो सरप्राइज ही होते हैं। तो देखते हैं कि गाइज क्या होता है। वहीं दोस्तों अब यहाँ पे एक और खान का अपडेट, और ये अपडेट्स काफ़ी तगड़े हैं। जैसे कि गाइज आप लोगों को पता ही होगा कि शाहरुख खान के फैंस उनकी तीन ब्लॉकबस्टर मूवीज़ के बाद अब उनके अगली मूवीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे उनकी अगली मूवी है किंग, जो कि शाहरुख खान ने खुद ही कहा है कि वो ये मूवी कर रहे हैं एक इवेंट में। और गाइज अब वो जो मूवी है उसकी जो शूटिंग है वो कहाँ होगी शूट, उसके अपडेट्स आना चालू हो चुके हैं। पहले यूके में दोस्तों इसकी शूटिंग करने की बात बताई जा रही थी, लेकिन अभी हंगरी के दोस्तों जो कैपिटल है यानी कि बुदापेस्ट, वहाँ पे इस मूवी की शूटिंग होगी। और कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि यहाँ पे मे बी शायद दोस्तों इंटेंस एक्शन सीन को फिल्माया जा सकता है। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि शाहरुख खान ग्लोबली सुपरस्टार हैं, उनका इन कंट्रीज़ में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग तो होगा ही, तो मेकर्स क्या किस तरीके से गाइस शूटिंग करेंगे ये देखने वाली बात होगी। अब क्या एक्शन सीक्वेंस शूट होंगे या फिर ड्रामेटिक, वक्त बताएगा। लेकिन गाइस यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि जो लोकेशन है वो बुदापेस्ट बताया जा रहा है। बाकी गाइस शाहरुख खान का जो लुक टेस्ट है वो हो गया है। शाहरुख खान किस लुक में आने वाले हैं उसके ऊपर भी दोस्तों कंफर्मेशन, मतलब यहाँ पे उन्होंने लोगों ने ढूंढ लिया है कि वो कैसे लुक में दिखाई दे। और शाहरुख खान जानते हैं कि मास ऑडियंस को कैसे पटाना है, कैसे उनको इम्प्रेस करना है, और उन्होंने दोनों ही मूवी जवान पठान में ये करके दिखाया। जवान में तो उन्होंने कई सारे लुक दोस्तों दिखाए थे, तो देखते हैं कि वो डॉन के किरदार में कैसे लगेंगे किंग मूवी में। अभी गाइज यहाँ पे और भी हम लोग एडिशनल आपको अपडेट्स दे देते हैं। तो गाइज देखो, हम लोग ये बात पे कितना गाइज वीडियो बनाए हैं कि Dhoom 4 में कौन एक्टर होगा। Dhoom 4 में शाहरुख होंगे, सलमान, रणवीर या फिर और कोई एक्टर या फिर ऋतिक। तो गाइज देखो, यहाँ अभी के ज़माने में सबसे ज़्यादा मैन है डायरेक्टर। आप लोगों ने तो ये तो बात कर ली कि एक्टर कौन होगा, ये होगा या वो होगा, लेकिन ज़रा भाई सोचिए अगर वो बड़ा एक्टर Dhoom 4 की ऐसी तैसी कर दे, मान के चलो वो बड़ा एक्टर नहीं, उस बड़े एक्टर में जो डायरेक्टर है वो वो उसकी ऐसी तैसी कर दे। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कि जो गाइज रेस थी वो कितनी अच्छी फ्रेंचाइजी थी, लेकिन पार्ट 3 में रेमो डिसूजा ने क्या किया। अगर वही जो मूवी है सलमान खान होते कोई बात नहीं, लेकिन अब्बास मस्तानी होते तो गाइज मूवी में एंटरटेनमेंट डोसा होता ही होता। तो गाइज अभी खबरें आ रही हैं बॉलीवुड हंगामा की अगर हम लोग माने तो यहाँ पे Dhoom 4 के जो डायरेक्टर हैं उसके ऊपर भी दोस्तों कह सकते हैं कि खबरें आना चालू हो चुकी है कि कौन कर सकता है डायरेक्ट। शाहरुख खान के फैंस चाहते हैं कि शाहरुख खान के डॉन 4 को आदित्य चोपड़ा शाहरुख खान के साथ जो सुपरहिट जोड़ी है सिद्धार्थ आनंद से डायरेक्ट करवाएं। जी हाँ, सिद्धार्थ आनंद को डायरेक्ट करने की बात बताई जा रही है, ये फैंस की थ्योरीज है। लेकिन गाइस अगर हम बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट्स की माने तो आदित्य चोपड़ा अयान मुखर्जी को ये जिम्मेदारी दे सकते हैं। जी गाइस, पार्ट 2 के कंप्लीट होने के बाद Dhoom 4 डेवलप हो सकती है, उसके गाइस चीज़ें आगे आ सकती हैं, यानी कि उस मूवी को बनाया जा सकता है। अब देखते हैं कि गाइस यहाँ पे आ, ये होता है या फिर नहीं होता। मुझे ये कहना है कि भाई यहाँ पे डायरेक्टर बढ़िया लो, एक्टर तो आप अगर इस सीरीज़ में न्यू कमर्स भी ले लोगे तो पैसे की बारिश तो वो भी कर देंगे, डायरेक्टर खतरनाक होना चाहिए। बताओ दोस्तों आपका हमारे इस एपिसोड के बारे में क्या है कहना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।